Hello everybody, myself doctor Kuldeep Kaur और मैं आज आपको आईपीसी के कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने जा रही हूँ। पहली कि आईपीसी किसने बनाया, आप याद रखेंगे लॉर्ड मैकाले। किसने अपडेट किया है, बेंथम पीकॉक ने इसमें संशोधन किया है, आप कह सकते हैं। आज आपको जो चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं उस चैप्टर का नाम है Abetment, दुष्प्रेरक। और वो चैप्टर कहाँ पर दिया गया है, चैप्टर फाइव में आईपीसी में दिया गया है, भारतीय दंड संहिता 1860 में, सेक्शन 107 से लेकर 120 तक है। अब आपको बताएंगे कि Abetment का मतलब क्या होता है। देखिए, जो आपराधिक कार्य होता है कोई व्यक्ति अपनी इच्छा से करता है या अन्य व्यक्ति के सुझाव से। इसका मतलब जब भी कोई क्रिमिनल एक्टिविटी होती है तो या तो हमारी उसमें इच्छा शामिल होती है या हम कभी दूसरे के दिमाग से सजेशन लेके उस काम को करते हैं। तो वह व्यक्ति जो अपराध करने का सुझाव देता है भारतीय दंड संहिता में अबेटर दुष्प्रेरक कहलाता है और अबेटर को सेक्शन 108 आईपीसी में परिभाषित किया गया है। अंग्रेजी विधि कहती है कि जो घटना के पूर्व का सहायक, जो घटना में सहायता देता है या उसे हम क्या कह सकते हैं, दूसरी कोटि का प्रमुख अपराधी, principal in the second degree, परिस्थितियों के अनुसार कहते हैं। मतलब सेकंड कैटेगरी का वो अपराधी वह व्यक्ति होता है जो घटना स्थल पर उपस्थित होकर अपराध कार्य के क्रियान्वयन हेतु सहायता और दुष्प्रेरण करता है। इसका मतलब वो जहाँ पर घटना होती है वहाँ पर वो प्रेजेंट होता है, सहायता करता है और Abetment करता है, दुष्प्रेरणा देता है, लेकिन आपराधिक कृत्य में कोई हाथ नहीं बटाता। उदाहरण के लिए अगर एक उदाहरण के द्वारा आपको मुझे समझाना हो तो मैं आपको तीन लोगों को ले रही हूँ, A B C. A B C क्या करते हैं, समान पूर्व नियोजन से लूट के लिए जाते हैं। इसका मतलब वो पहले ही प्लानिंग बना लेते हैं कि वो लूटने जाएंगे। ए जो है वो लूट का काम करता है, बी उसकी सहायता के लिए खड़ा होता है और सी कुछ दूरी पे इसलिए खड़ा रहता है कि यदि कोई आ जाए तो उसको वार्निंग ए और बी को ठीक समय पे दे दी जाए। इसका मतलब सी क्या कर रहा है, केवल वार्निंग देने के लिए वहाँ पर खड़ा है कि अगर कोई आ जाएगा तो वो वार्निंग देगा। तो कहते हैं कि यहाँ ए जो है वो फर्स्ट कैटेगरी का अपराधी है, बी और सी द्वितीय कोटि के प्रमुख अपराधी हैं और इन्हीं को क्या कहा गया है, जो बी और सी हैं वो क्या हैं, अबेटर हैं और ये दुष्प्रेरक हैं। भारतीय दंड संहिता में धारा 107 के अनुसार वो व्यक्ति जो किसी बात का दुष्प्रेरण करता है, 107 क्या कहती है कि Abetment का मतलब क्या बताती है, उस बात को करने के लिए किसी को उकसाना, अपराध करने के लिए व्यक्ति को साशय सहायता देना, अपराध करने के लिए किसी को षड्यंत्र में सम्मिलित करना। मतलब हम किसी को उकसाएं, सहायता करें या षड्यंत्र में हम शामिल करें, ये तीनों चीज़ें 107 में बताई गई हैं। अगर दुष्प्रेरण के प्रकार बताए जाएं तो 107 के अनुसार ही बताएंगे कि तीन तरीके से हो सकते हैं, by instigation, by aiding conspiracy.
मतलब पहला उकसाने के द्वारा, दूसरा सहायता के द्वारा, तीसरा षड्यंत्र द्वारा। उकसाना का मतलब क्या होता है? किसी काम को करने के लिए बढ़ावा देना, उत्तेजित करना, भड़काना या प्रोत्साहित करना। अगर जनरल शब्दों में कहा जाए कि उकसाहट किसी व्यक्ति को सदोष काम करने के लिए भड़काना। आर बनाम टेलर के केस में अगर देखा जाए, दो आदमी मुक्कों से युद्ध करने के लिए सहमत हुए और उनमें से प्रत्येक ने एक निश्चित धनराशि पौनी के पास जमा कर दी कि जो भी विजयी होगा वो उसे दे दे। उनमें से एक पक्षकार मर गया। निर्णित हुआ कि उसने क्या किया है, सदोष मानव वध के उकसाने का वो दोषी नहीं हुआ, दोषी नहीं था। मुख्य न्यायाधीश आर बनाम टेलर के न्यायाधीश कौन थे? कॉकबर्न। उन्होंने क्या कहा कि मेरी समझ में केवल बाजी को रख लेना और इस प्रकार के भाग लेने की कोटि में नहीं आता है, जैसा कि दोष सिद्ध के समर्थन में आवश्यक है। इस मुकदमे में जो पौनी था वो पूरी तरीके से निष्क्रिय था, जिसके पास पैसा जमा किया था उसने जो कुछ भी किया वो पौनर को बातों को ग्रहण करने के अलावा और कुछ भी नहीं था। तो इसका मतलब कहीं से भी इसको इसका लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं माना गया। मौन स्वीकृति यदि किसी अपराधी के अपराध को घटित करने में उकसाने या प्रोत्साहित करने का प्रभाव रखती है तो वह उकसाने के माध्यम से भी दुष्प्रेरण कही जाएगी। अगर कोई मौन स्वीकृति करके किसी को उकसा रहा है तो भी वो फर्स्ट कैटेगरी में आ जाएगा। उदाहरण के लिए कह सकते हैं king emperor versus Vidyasagar Pandey. एक महिला सती होने की तैयारी कर रही थी, दो व्यक्ति उसके साथ चिता अग्नि तक जाते हैं और उसके पास खड़े होकर राम राम का उच्चारण करते हुए उस महिला को पूर्ण सती होने के लिए प्रोत्साहित करते हैं तथा सती होते समय अपनी आंखें बंद कर लेते हैं वो। तो जो निर्णित हुआ कि जो रिस्पोंडेंट थे, प्रत्यर्थी थे, उन्होंने उकसाने का माध्यम से दुष्प्रेरण का अपराध किया है, उन्होंने उकसाया उस लेडी को। ये अपराध की कैटेगरी में है किसके? दुष्प्रेरण के, Abetment के। Abetment बाय एडिंग। अब दुष्प्रेरण का दूसरा तरीका क्या है? सहायता करना। तो सहायता तरीका कार्य या कार्य लोप, मतलब एक्ट और ओमिशन के द्वारा भी कई लोग सहायता करते हैं। तो यहाँ पर तीन तरीके से इसको भी हम भाग बांट सकते हैं कि कार्य करके सहायता प्रदान करना, कार्य ना करके अवैध लोप द्वारा जिसका वही परिणाम हो जो सहायता करने का होता हो। थर्ड, कार्य करने को आसान बनाकर सहायता करना। तो कोई व्यक्ति उस कार्य को कारित करने की सहायता देने के लिए दोषी ठहराया जा सकता है, जो कि क्या है, किया गया है। तो धारा 107 का जो स्पष्टीकरण जो सेकंड है वो यही बताता है।
अपराध करने की सुविधा प्रदान करने के द्वारा भी दुष्प्रेरण हो सकता है, जो आपके सेकंड में आएगा, बाय एडिंग में आएगा, सहायता में आएगा। केस का नाम भी आपको लिखा हुआ मैंने, Purohit versus Umi. One eight eight two Bombay का केस है। पुरोहित जो कि बाइगेमस मैरिज दी विवाह में पुरोहित करता था, उत्प्रेरण के लिए दंडनीय होगा। क्यों? क्योंकि वो अपने काम के द्वारा दी विवाह या बाइगेमी कराने के अपराध में सुविधा प्रदान करता था। तीसरी चीज़, Abetment ऑफ कॉन्स्पिरेसी, षड्यंत्र द्वारा दुष्प्रेरण। अब षड्यंत्र तब माना जाता है कि जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिले, और षड्यंत्र को बारे में आप पूरा पढ़ना चाहते हैं तो सेक्शन 120 ए और 120 बी में षड्यंत्र को बताया गया है। देखिए, षड्यंत्र में दो लोग या लोग या दो से ज़्यादा लोग हो सकते हैं। षड्यंत्र की जो षड्यंत्र किस तरीके का है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि षड्यंत्र की किस तरीके से हो रहा है उसके आधार पर उसकी सज़ा दी जा सकती है। छः महीने से लेकर आजीवन कारावास तक और मृत्युदंड तक षड्यंत्र में सज़ा हो सकती है। तो षड्यंत्र किस तरीके का है ये बहुत मायने रखता है, और षड्यंत्र के उसी हिसाब से उसको पनिशमेंट दी जाएगी जो इस तरह का काम कर रहा है। अब आपको बता दें कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि Abetment किस तरीके से कर सकते हैं। तीन तरीका आपको बताया मैंने कि उकसाने के द्वारा, सहायता के द्वारा और षड्यंत्र के द्वारा। अब आपको अगर कोई पूछे कि षड्यंत्र में, कॉन्स्पिरेसी में और Abetment में अंतर क्या है, तो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और Abetment में अंतर होता है। क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी एक प्रकार का प्रकार है, एक टाइप है, और जो Abetment है वो तीन तरीके का हो सकता है, उकसा कर, सहायता देकर और षड्यंत्र द्वारा। कॉन्स्पिरेसी में दो या दो से अधिक व्यक्तियों का समझौता होता है। Abetment में ऐसा समझौता नहीं होता है, एक भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, तीन लोग भी हो सकते हैं, चार लोग भी हो सकते हैं, पांच भी। षड्यंत्र अपने आप में, कॉन्स्पिरेसी अपने आप में एक अपराध है, ऑफेंस है। दुष्प्रेरण केवल कुछ अपवादों को छोड़कर स्वयं अपराध नहीं है। मेरी बात को इंपॉर्टेंट सुनिएगा, दुष्प्रेरण केवल कुछ एक्सेप्शंस को अगर छोड़ दिया जाए तो ये अपने आप में it is not a offence. अगर एक्सेप्शन को छोड़ दिया जाए तो स्वयं अपराध नहीं है। जो क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है वो Abetment का एक पार्ट है, इसका मतलब क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी अलग नहीं है, वो Abetment का एक पार्ट है, और जबकि दुष्प्रेरण में ऐसा कुछ नहीं है। तो आज आप समझ गए होंगे कि Abetment का मतलब क्या होता है, क्या कितने का तरीके का होता है। फिर अगली बार आपको नेक्स्ट टॉपिक पे मिलेंगे, नेक्स्ट कोई चीज़ डिस्कस करते हुए। Thank you, like share subscribe my channel. अगर आपको मेरी बातें अच्छी लगती हो, मेरा चैनल पसंद हो, तो प्लीज़ आप आगे शेयर सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें और अपना सजेशन मुझे देते रहें। आपके सजेशन से ही मोटिवेशन मिलता है कि अच्छे से अच्छा काम किया जाए। Thank you.